Everyone, welcome back to Kavish academy. In this video I will talk about type of cell signaling. ये जो आपका टॉपिक है ये आपका cell signaling के अंदर आता है। इसके अंदर ये जो टॉपिक है आपका CSIR के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और CSIR के अलावा अदर एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, आप CSIR के लास्ट ईयर की पेपर अगर उठा के देखोगे तो उसके अंदर ये इस टॉपिक के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जो cell signaling मीन्स एक सेल होती है वो सिग्नल रिलीज करती है। ओके, जो सिग्नल होता है वो उसका जो सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स होता है वो टारगेट सेल पे जाता है। क्यों जाता है टारगेट सेल पे? टारगेट सेल पे उस सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स की रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। ओके, जो cell signaling होती है डिफरेंट टाइप की, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती है। जो पहला टाइप है that is the autocrine signaling. Okay, फिर second is the paracrine, third endocrine and the fourth is the juxtacrine. तो वन बाय वन वन हम सबके बारे में स्टडी करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लेना। नाउ सबसे पहले आता है आपका Autocrine signaling. ऑटो नाम के अंदर ही मीन छुपा है। Auto means self, crine means autocrine means self signaling, means ये जो सेल्स होती है खुद को ही सिग्नल देती है। जैसे ये, ये आपकी एक सेल है, ओके, इसने ये रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा, ये सिग्नल है, सिग्नल मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा है, उसकी सरफेस पे उसी सिग्नल का रिसेप्टर प्रेजेंट है। ओके, मीन्स ये जो सिग्नलिंग होती है सेल्फ खुद को ही सिग्नल दे रही है। तो हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, the cells, the cell itself release a signaling molecule and they also contain a receptor of that particular signal. Okay, जो ये सिग्नल होता है वो बहुत लो कंसंट्रेशन में होता है और अनस्टेबल होता है। इसका जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है that is the bacterium, bacterium quorum sensing. Okay, इसके अंदर क्या होता है, आप ऐसा समझो कि यहाँ पे बैक्टीरिया बहुत सारे हैं। ओके, बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन हो रहा है, अपने नंबर्स को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर दिया। ओके, तो ये जो बैक्टीरिया है उसको अपनी ग्रोथ को इंक्रीज करना है, सेल डिवीजन को स्टॉप करना है। इस कंडीशन में ये बैक्टीरिया क्या करेगा, अपने, अपने साइड से यहाँ पे एक सिग्नल मॉलिक्यूल रिलीज करेगा, that is the acyl homoserine lactone. Okay, ये सिग्नल मॉलिक्यूल्स रिलीज करेगा, तो ये सिग्नल मॉलिक्यूल्स क्या करेगा, इसी की सरफेस पे वापस आएगा, यहाँ पे रिसेप्टर होगा और इसी की सेल को सिग्नल देगा कि अब सेल डिवीजन आप स्टॉप कर दो। ओके, मीन्स सिग्नल कहाँ से रिलीज हुआ, इसकी खुद से ही सरफेस से, और स्टॉप किसको कर रहा है, उसको ही कर रहा है, मीन्स cell signaling हो रही है यहाँ पे। तो ये आपका एग्जाम्पल है Autocrine signaling का। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं। Second is the cancer cell. तो कैंसर सेल क्या होती है कि हमारे, हमारी जो बॉडी का जो ग्रोथ फैक्टर होता है उसको यूज़ नहीं करती है, ये इसका खुद का ही पर्सनल ग्रोथ फैक्टर होता है। ओके, मान लो कि ये कैंसर सेल है, तो यहाँ पर ये जो कैंसर सेल की प्रॉपर्टी क्या होती है, means rapid divisions, means continuously divisions. Okay, तो ये अगर अपनी बॉडी का ग्रोथ फैक्टर यूज़ नहीं कर रही है, मीन्स इसकी खुद के पास एक ग्रोथ फैक्टर है। ओके, तो ये अपने खुद के ही ग्रोथ फैक्टर को यूज़ करके खुद के ही नंबर को इंक्रीज़ कर रही है, अपने नंबर को बढ़ा रही है। ओके, तो इस टाइप का जो सिग्नलिंग होता है ये होता है आपका Autocrine, मीन्स खुद के ही सेल्स को सिग्नल देके अपने नंबर को इंक्रीज़ कर रही है। तो ये आपका ग्रोथ फैक्टर का एग्जाम्पल हो गया। Now third is the immune cells. Immune cells के अंदर जो आपकी टी सेल्स होती है, टी लिम्फोसाइट, ओके, जो टी लिम्फोसाइट्स, अ, सेल्स होती है वो आपकी क्या करेगी, T helper cell and T C cell में कन्वर्ट होगी। ओके, फिर मीन्स अपनी ही सेल्स को ये क्या कर रही है, सिग्नल दे रही है, मीन्स बाहर से कोई फॉरेन पार्टिकल जैसे ही आता है ये रिकॉग्नाइज करती है और अपने नंबर को इंक्रीज करती है। तो इस मीन्स खुद की ही सेल्स को सिग्नल दिया इसने, तो इस टाइप की सिग्नलिंग को बोलते हैं हम Autocrine signaling. तो यहाँ पे जो टीसी सेल होती है, ओके, जो टीसी सेल होती है ये क्या करती है, एक केमिकल का सिक्रेशन करती है, that is the interleukin second. Okay, interleukin second क्या करती है, ये मेमोरी सेल बनाएगी, टी, टी मेमोरी सेल्स बनाएगी और cytotoxic T cells, TC cells बनाएगी। तो ये साइटोटॉक्सिक टी सेल्स क्या करेगी, जो हमारी बॉडी के अंदर जो डेड, डेड ऑर्गेनिजम्स है उसको रिमूव करेगी। तो इस टाइप की सिग्नलिंग मीन्स यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक सेल थी, यहाँ पे एंटीजन यहाँ पे रिकॉग्नाइज हुआ, जैसे एंटीजन रिकॉग्नाइज हुआ ये सेल, इस सेल ने क्या सिक्रेट किया, इंटरल्यूकिन सेकेंड, और ये इंटरल्यूकिन सेकेंड उसी सेल के सरफेस पे जाके रिसेप्टर पे बाइंड होगा, उसको एक्टिव करेगा। ओके, तो ऐसी सिग्नलिंग को बोलते हैं autocrine signaling, means self signaling, खुद की सेल को सिग्नल देना। नाउ तो यहाँ पे जो सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स है, जो सिग्नल है वो बहुत लो कंसंट्रेशन है और अनस्टेबल है। Now next is the paracrine signaling. Paracrine, para means पास में, ऐसे याद रखो, पैरा मीन्स पास में, जो सेल्स है, सिग्नलिंग सेल है वो सिग्नल रिलीज करती है। ओके, जो उसकी टारगेटिंग सेल है वो उसकी जस्ट पास में होती है। ओके, मीन्स दोनों सेल के बीच में डिस्टेंस बहुत कम है, ना के बराबर डिस्टेंस है, बहुत ज़्यादा कम है। ओके, मीन्स यहाँ से सिग्नल रिलीज हो रहा है और टारगेट सेल इसकी जस्ट पास में है, तो हम बोलते हैं Paracrine. पैरा मीन्स पास में, ऐसे याद रखो, पैरा मीन्स पास में। तो इस Paracrine signaling का जो एग्जाम्पल है वो है आपका wait acetylcholine signaling. Okay, तो ये आपका यहाँ पे साइनेप्सिस दिख रहा होगा आपको, ये आपका प्री साइनेप्टिक है। ओके, यहाँ से क्या हो रहा है, एसिटाइल कोलिन रिलीज हो रहा है और ये एसिटाइल कोलिन रिलीज होके यहाँ पे आएगा पोस्ट साइनेप्टिक के सरफेस पे, यहाँ पे सोडियम चैनल होंगे। ओके, तो यहाँ पे आके सिग्नलिंग है इसके ऊपर आएगा। मीन्स ये तो सिग्नलिंग, सिग्नल यहाँ से रिलीज हो रहा है प्री से और यहाँ पोस्ट पे, पोस्ट के ऊपर जा रहा है। मीन्स यहाँ पे जो दो सेल्स है वो एकदम पास में है। तो इस टाइप की जो सिग्नलिंग होती है उस सिग्नलिंग को बोलते हैं हम Paracrine signaling. इसका एग्जाम्पल वल्वा फॉर्मेशन होता है। वल्वा फॉर्मेशन में जो वल्वा का फॉर्मेशन तो इस टाइप का, इस टाइप की जो सेल्स होती है, मीन्स यहाँ पे कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की बेसिस पे सेल को सिग्नल दिया जा रहा है। तो यहाँ पे भी सेल आपकी वल्वा फॉर्मेशन का ये आपका Paracrine signaling का एग्जाम्पल है। लोकल हार्मोन्स होता है लाइक प्रोस्टाग्लैंडिन, है ना, तो वो भी आपका Paracrine signaling का एग्जाम्पल है। ध्यान रखना ओनली लोकल हार्मोन जो मीन्स थोड़ी सी डिस्टेंस में अपना काम करता है। ओके, नाउ तो ये तो कुछ आपके एग्जाम्पल हुए आपकी Paracrine सिग्नल। पैरा मीन्स दो सेल्स आपके पास में, पास में है। Okay, now third is the endocrine signaling. Endocrine में क्या होता है कि जो सेल्स होती है उसके अंदर जो एक सेल्स होती है सिग्नलिंग और दूसरी जो सेल्स होती है वो इसके पास में नहीं होती, मीन्स बहुत दूर हो स-, हो सकती है। ओके, तो यहाँ पे अब इसको सिग्नल रिलीज़ करना है, तो ये सिग्नल कैसे रिलीज़ होगा, ये ब्लड स्ट्रीम के थ्रू जाएगा और अपनी टारगेट सेल के ऊपर पहुँचेगा। ये जो होती है ये आपकी डक्टलेस सिग्नलिंग इसको बोल सकते हैं, क्योंकि ये आपको, अ, इसके जो एग्जाम्पल्स होते हैं आपके जितने भी हार्मोन्स होते हैं, जितने भी ग्लैंड्स होते हैं, वो आपका इसका एग्जाम्पल है। ओके, तो यहाँ पे आप ऐसे समझो कि सपोज कर लो ये पैंक्रियाज है। ओके, पैंक्रियाज क्या रिलीज़ किया, पैंक्रियाज करता है ग्लूक-, अ, ग्लूकागॉन का रिलीज़ किया। ओके, ग्लूकागॉन कहाँ जाएगा, लीवर की सरफेस पे जाएगा। अब आप सोच लो कि पैंक्रियाज और लीवर के बीच में डिस्टेंस है ना, तो ग्लू-, अ, ग्लूकागॉन कहाँ जाएगा, लीवर की सरफेस पे जाएगा और इसका, और यहाँ पे जो भी उसका जो फंक्शन होगा वो मीन्स ये इसका फंक्शन क्या होता है ग्लूकागॉन का, ब्लड के अंदर ग्लूकोज के लेवल को इंक्रीज़ करना, तो वो आपका फंक्शन करेगा। और Endocrine की एग्जांपल लाइक टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन, है ना, ये सारे पिट्यूटरी ग्लैंड, एड्रेनल ग्लैंड्स, ये सारे आपकी जितनी भी ग्लैंड्स होती है मैक्सिमम ग्लैंड, ये आपकी Endocrine signaling के अंदर आती है। तो इसका जो सिग्नलिंग होती है वो होती है आपकी लॉन्ग रेंज सिग्नलिंग। कैसी होती है, मीन्स डिस्टेंस के अंदर प्रेजेंट है। ओके, नाउ तो ये आपका हुआ Endocrine signaling. फिर फोर्थ आती है आपकी Juxtacrine. Juxtacrine का मीन्स होता है कि जो दो सेल्स होती है वो बहुत पास में होती है, मीन्स एकदम कॉन्टेक्ट, मीन्स फिजिकल कॉन्टेक्ट होता है उसके अंदर। ओके, ऐसी, ऐसी सेल जो दो सेल के बीच में फिक्स-, फिजिकल कॉन्टेक्ट हो, तो इस टाइप की सिग्नलिंग को बोलते हैं Juxtacrine signaling. यहाँ पे कॉन्टेक्ट डिपेंडेंट सिग्नलिंग होगी। ओके, नाउ ये जो सेल, इसके जो एग्जांपल्स होते हैं वो होते हैं आपके सेल टू सेल और सेल टू ईसीएम, है ना। तो हम पढ़ते हैं ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर होते हैं। साथ ही साथ आप ये देख सकते हो नॉच सिग्नलिंग, वो भी आपका Juxtacrine signaling का एग्जाम्पल है।
तो ये आपकी हुई चारों सिग्नलिंग। हमने क्या क्या पढ़ा, हमने auto signaling, auto means self signaling, ये सेल सिग्नल रिलीज करेगी और इसी की इसी की सरफेस पे इसका रिसेप्टर होगा। सो ये सिग्नलिंग बोलते हैं हम इसको Autocrine signaling. सेकंड हमने क्या पढ़ा, पैरा। पैरा मीन्स पास में, जो सेल है इसके पास में फिजिकल कांटेक्ट नहीं होगा, ध्यान रखना पैरा के अंदर फिजिकल कांटेक्ट नहीं होगा, कुछ डिस्टेंस होगी, तो ऐसी सिग्नलिंग को बोलते हैं हम Paracrine. फिर हमने बात की Endocrine. Endocrine के अंदर जो सिग्नल, जो सेल है वो बहुत दूर है, ओके, दूर है तो ये ब्लड स्ट्रीम के थ्रू सिग्नल इसका ट्रांसफ़र होगा और ये डक्टलेस सिग्नल भी इसको बोलते हैं। फिर फोर्थ है हम, फोर्थ हमने पढ़ा Juxtacrine. Juxtacrine में एकदम फिजिकल कॉन्टेक्ट होता है सेल का, ओके। तो ये हमने बात की आपके टाइप ऑफ cell signaling. अगर आप चाहते हैं कि इसकी रिलेटेड CSIR net के जितने भी क्वेश्चन से मैं सॉल्व कराऊं तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, ओके। इस टॉपिक के रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है फिर भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर, अगर आप लास्ट ईयर के पेपर उठा के देखोगे, अगर आप लास्ट ईयर के पेपर के बेसिस, इसके बेसिस पे अगर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपकी इजीली सॉल्व हो जाएंगे, ओके। सो अगर आपने मेरे।